सो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मेगा ग्रैंड लीग टीम का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन कैसे बनाया जाता है या फिर Dream11 Me Grand League का एक परफेक्ट टीम कैसे बनाया जाता है। मुझे पता है कि आपने यूट्यूब पर बहुत सारा वीडियो देखा होगा, लेकिन उन सभी वीडियो में आपको वो चीज़ बताया जाता है जो एक्चुअल में वर्क करता ही नहीं है। वो लोग आपको बहुत तरीके से बताता है कि ये कर लो वो कर लो, लेकिन मेगा ग्रैंड लीग विनिंग करने का या फिर Dream11 Me Grand League Team का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनाने के लिए एक ही तरीका होता है, वही तरीका मैं आपको बताने वाला हूं। और यही एक ऐसा तरीका है जिसको यूज करके जितने भी लोग मेगा लीग विनिंग करता है ना, वो इन्हीं तरीकों को यूज करके वो लोग मेगा लीग विन करता है या फिर रैंक वन में आ करके लाखों और करोड़ों में विनिंग करता है। और यही एक ऐसा तरीका है जिससे आप भी Dream11 Me Grand League का एक परफेक्ट टीम बना करके मेगा लीग विनिंग कर सकते हो या फिर मेगा लीग में रैंक वन में आ करके लाखों और करोड़ों में विनिंग कर सकते हो। चूंकि Dream11 में अगर आपको मेगा ग्रैंड लीग विनिंग करना है या फिर मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन में आना है ना, तो उसके लिए मात्र एक ही तरीका होता है जो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। अगर आपसे कोई बोलता है कि ये कर लो वो कर लो, तो उन पर आपको भरोसा नहीं करना है, क्योंकि वो लोग कुछ व्यूज के चक्कर में आपको सिर्फ गुमराह करते हैं। लेकिन यहां से एक बात समझ लेना कि Dream11 में चाहे मेगा ग्रैंड लीग विनिंग करना हो या Dream11 Me Grand League में रैंक वन में आना हो, उसके लिए मात्र एक ही तरीका है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। यानी आपको एक्चुअल में ना मेगा ग्रैंड लीग टीम का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनाना ही नहीं आता है। यानी मैं आपको एक सिंपल शब्द में बता दूं, आप बहुत दिनों से मेगा लीग खेल रहे हो Dream11 में, लेकिन अभी तक आपने मेगा लीग विन नहीं किया है। इसका सबसे बड़ा कारण क्या है जानते हो? इसका सबसे बड़ा कारण यही है कि आपको एक्चुअल में जो सही तरीका होता है कि Dream11 Me Grand League का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन कैसे बनाया जाता है या फिर Dream11 Me Grand League का एक परफेक्ट टीम कैसे बनाया जाता है, यही आपको पता नहीं है। और यही एक सबसे बड़ा कारण है जिसके कारण अभी तक आप मेगा लीग नहीं विन कर पाए हो। क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि how to create a perfect grand league team, यानी Dream11 में ग्रैंड लीग का एक परफेक्ट टीम कैसे बनाया जाता है और परफेक्ट टीम बनाने का एक्चुअल में सबसे सही तरीका होता क्या है, वही मैं आपको बताने वाला हूं। तो बस वीडियो को ध्यान से देखना और यही एक ऐसा तरीका है, जैसा मैंने बताया ना, यही एक ऐसा तरीका है जिससे आप एक्चुअल में मेगा लीग विनिंग करोगे। लेकिन एक ही शर्त है, इसमें आपको समय देना पड़ेगा, यानी टाइम लगेगा। इस ट्रिक से मात्र आप 10 से 20 मैच खेल करके देखो, आपको रिजल्ट मिलेगा। अब ऐसा मत करना कि ये वाला वीडियो देख करके एक से दो मैच खेल लिए उसके बाद आपको रिजल्ट नहीं मिला तो फिर से यूट्यूब में सर्च करोगे कि Dream11 में रैंक वन कैसे लाया जाता है, Dream11 में मेगा लीग कैसे जीता जाता है, तो ऐसा करोगे ना तो कभी भी विन नहीं कर पाओगे। अब यहां पर मैं आपको जो चीज बताने वाला हूं उसको थोड़ा ध्यान से समझना और अपना पूरा फोकस यहीं पर रखना, तभी आपको सब कुछ एकदम क्रिस्टल क्लियर समझ में आएगा। तो सबसे पहले आपको इतना तो पता होगा कि जब भी आप किसी भी मैच में मेगा लीग का टीम बनाते हो, चाहे वो किसी भी एप्लीकेशन में क्यों ना हो, चाहे वो Dream11 में हो या किसी भी एप्लीकेशन में क्यों ना हो, तो आपको इतना तो पता होगा कि दोनों टीम मिला करके टोटल 22 प्लेयर होता है जो उस मैच में खेलता है, ठीक है ना। तो ये चीज आपको पता होगा। यानी मान लेते हैं टीम एक्स में आपका 11 प्लेयर होगा और टीम वाई में आपका 11 प्लेयर होगा, यानी टोटल दोनों टीम मिला करके आपका 22 प्लेयर होता है। और इन्हीं 22 प्लेयर में आपको अपने टीम में 11 प्लेयर को लेना होता है और इन 11 प्लेयर को इस तरह से लेना होता है, यानी इन 11 प्लेयर का कॉम्बिनेशन आपको इस तरह से करना होता है कि वो टीम आपको मेगा लीग विनिंग करा के दे या मेगा लीग में रैंक वन ला करके दे। लेकिन ये आपको पता नहीं होगा कि 11 प्लेयर का कॉम्बिनेशन कैसे करें ताकि वो टीम मेरा मेगा ग्रैंड लीग जीता करके दे और मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन ला करके दे, वही मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, जब भी मैच का टॉस होता है ना तो आपको पता चल जाएगा कि टीम एक्स से कौन वो ग्यारह खिलाड़ी है जो इस मैच में खेलेगा और टीम वाई से कौन वो ग्यारह खिलाड़ी है जो इस मैच में खेलेगा। तो जो भी आपका दोनों टीम मिला करके जो आपका टोटल 22 प्लेयर होगा ना, अब इसको करना क्या है, तीन भाग में आपको डिवाइड करना है। जो आपका पहला भाग होगा ना, उसमें क्या होगा कि सिलेक्शन 70% से ज्यादा, यानी पहला भाग में आपको करना क्या है, उन सभी प्लेयर को लेना है टोटल 22 प्लेयर में जिसका सिलेक्शन 70% से ज्यादा होगा, ठीक है। और दूसरा भाग में आपको करना क्या है, उन सभी प्लेयर को लेना है जिन प्लेयर का सिलेक्शन 30% से 70% के बीच में होगा। और तीसरा भाग में आपको करना क्या है, उन सभी प्लेयर को लेना है जिनका सिलेक्शन 30 परसेंट से कम होता है। तो आपको जो टोटल 22 प्लेयर मिलेगा ना टॉस के बाद किसी भी मैच में, तो उन 22 प्लेयर को आपको अलग अलग भाग में आपको कॉम्बिनेशन करना है, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कैसे करना है। एक बार मैं आपको डिटेल में समझा देता हूं। जो आपका 22 प्लेयर होगा इसको आपको तीन भाग में डिवाइड करना है। वो कौन कौन सा भाग होगा? पहला आपका पहला भाग में आपको उन सभी प्लेयर को लेना है जिन प्लेयर का सिलेक्शन 70 परसेंट से ज़्यादा होगा, और दूसरा भाग में आपको उन सभी प्लेयर को लेना है जिनका सिलेक्शन 30 परसेंट से 70 परसेंट के बीच में होगा, और तीसरा भाग में आपको उन सभी प्लेयर को लेना है जिनका सिलेक्शन 30 परसेंट से कम होगा। तो इन सभी प्लेयर को आपको टोटल जो आपका 22 प्लेयर होगा ना, उनको आपको तीन भाग में डिवाइड कर देना है। और यहाँ पर मैंने लगभग 100 से 150 टीमों को एनालिसिस किया है, और इन सभी टीमों को एनालिसिस करने के बाद मुझे ये पता चल चुका है कि जो 70 परसेंट से ज़्यादा सिलेक्शन वाला प्लेयर होता है ना, वो आपको टोटल 6 प्लेयर मिलेगा, और जो 30 परसेंट से 70 परसेंट के बीच में जो भी सिलेक्शन वाला प्लेयर होता है ना, वो टोटल आपको 9 प्लेयर मिलेगा, और 30 परसेंट से कम सिलेक्शन वाला टोटल आपको 7 प्लेयर मिलेगा। यानी यही आपको मिलेगा, चाहे आप किसी भी मैच को देख लेना, आप कोई भी मैच में टीम बनाओगे ना, तो जो 70 से ज़्यादा सिलेक्शन वाला प्लेयर होगा ना, वो आपको टोटल 6 प्लेयर मिलेगा। या तो 6 रहेगा या तो 7 रहेगा, लेकिन लगभग केस में आपको 6 प्लेयर ही मिलेगा। और 30 परसेंट से 70 परसेंट वाला प्लेयर आपको 9 प्लेयर मिलेगा, या तो 9 प्लेयर होगा या तो 10 प्लेयर होगा, यानी कि लगभग केस में आपको 9 प्लेयर ही मिलेगा। तो ये चीज ध्यान से समझना। और जो 30 परसेंट से कम सिलेक्शन वाला प्लेयर होता है ना, वो आपको टोटल 7 प्लेयर मिलेगा। तो ये चीज आपको देखना है ध्यान से। तो मैंने क्या बोला आपको डिटेल में आपको समझना है, तभी आप मेगा लीग में विनिंग कर पाओगे और एक मेगा लीग का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन बना पाओगे। सबसे पहले ये जो आपका 22 प्लेयर होता है, इनको तीन भाग में डिवाइड करना है। पहला भाग जो आपका होगा कि सिलेक्शन परसेंटेज 70 परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए, और 70 परसेंट से जो ज़्यादा होगा ना, उनमें आपको 6 प्लेयर ही मिलेगा। दूसरा भाग में आपका 30 परसेंट से 70 परसेंट वाला प्लेयर आपको लेना है और ये आपको टोटल 9 प्लेयर ही मिलेगा। और तीसरा भाग में आपको सिलेक्शन 30 परसेंट से कम वाला लेना है और ये आपको टोटल 7 प्लेयर ही मिलेगा। तो ये चीज आपको ध्यान से समझ करके चलना है, आपको कॉम्बिनेशन करना है 22 प्लेयर को तीन भाग में। अब आप जब टीम बनाते हो ना तो आप करते क्या हो, जो सत्तर परसेंट से ज़्यादा वाला प्लेयर आता है ना, जैसे कि छः प्लेयर आएगा तो ये छः में से छः आप अपने टीम में एजिटिज ले लेते हो, जो आपका सबसे बड़ा गलती होता है। यहाँ से छः प्लेयर ले लोगे और बाकी कितना बचा, पाँच प्लेयर। तो पाँच प्लेयर जो आप लेते हो ना वो यहाँ से लेते हो तीस परसेंट से सत्तर परसेंट वाला ऑप्शन में, यानी टोटल यहाँ से पाँच लोगे तो टोटल आपका ग्यारह प्लेयर हो जाएगा। यानी आप इस वाले सेक्शन में फोकस ही नहीं करते हो और यही आपका सबसे बड़ा गलती है जिसके कारण अभी तक आप मेगा लीग नहीं विन कर पाए हो। अब यहां पर मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं अभी आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले आप ये चीज देखना कि जो भी मैच होता है ना, उस मैच में जो टीम मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन पर जाता है ना, अगर उन टीम को देखोगे ना तो उस टीम में आपको कम से कम तीन या चार ऐसा प्लेयर मिलेगा जिन प्लेयर का सिलेक्शन तीस परसेंट से ज़्यादा होता है। आप कोई भी टीम देख लेना उठा करके, जो टीम मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन पर आता है उन टीम को अगर देखोगे ध्यान से ना तो उस टीम में आपको कम से कम तीन प्लेयर या चार ऐसा प्लेयर मिलेगा ही मिलेगा जिन प्लेयर का सिलेक्शन तीस परसेंट से कम होता है। लेकिन जब आप टीम बनाते हो ना तो आप इस वाले सेक्शन पर फोकस ही नहीं करते हो, और यहां से जो प्लेयर आता है उसको उठा लेते हो, बाकी प्लेयर यहां से उठा लेते हो, बस आपका टीम बन चुका है। और जो आप कैप्टन वाइस कैप्टन बनाते हो ना वो भी आप इन्हीं दोनों सेक्शन में बनाते हो, इस वाले सेक्शन में आप ध्यान ही नहीं देते हो और यही आपका सबसे बड़ा कारण है, सबसे बड़ा गलती है जिसके कारण अभी तक आप मेगा लीग नहीं विन कर पाए हो। अगर आपको सच में रियली में मेगा लीग विनिंग करना है या मेगा ग्रैंड लीग में रैंक वन पर आना है ना तो आपको इस वाले सेक्शन पर फोकस करना पड़ेगा। यानी जिन प्लेयर का सिलेक्शन तीस परसेंट से कम होता है उसको आपको अपने टीम में लेना पड़ेगा। अब यहां पर ध्यान से देखोगे ना तो जिन प्लेयर का सिलेक्शन सत्तर परसेंट से ज्यादा होता है वो आपको छह प्लेयर मिलेगा, और जिन प्लेयर का सिलेक्शन तीस परसेंट से सत्तर परसेंट के बीच में होता है वो आपको टोटल नौ मिलेगा, और जिन प्लेयर का सिलेक्शन तीस परसेंट से कम होता है वो टोटल आपको सात मिलेगा। और इसी प्लेयर को हम क्या बोलते हैं, ट्रंप प्लेयर या फिर गेम चेंजिंग प्लेयर या फिर की प्लेयर बोलते हैं। अगर आप यहां पर थोड़ा ध्यान से समझोगे ना तो आपको यही पता चलेगा कि यहां पर हमको छह मिलेगा, यहां पर नौ मिलेगा, यहां पर सात मिलेगा, तो टोटल कितना हो गया बाईस प्लेयर। तो बाईस प्लेयर हमको टीम में लेना नहीं है, हमको टोटल ग्यारह प्लेयर को लेना है। तो वही मैं आपको समझाने वाला हूं, इस पॉइंट को ध्यान से समझना। मान लो आपका सत्तर परसेंट से ज्यादा वाला खिलाड़ी आया छह, ठीक है, छह प्लेयर आ गया, तो आपको यहां से छह प्लेयर आपको नहीं लेना है, इसका सिक्सटी परसेंट लेना है। अब छह का सिक्सटी परसेंट कितना होगा, तीन या फिर चार। तो यहां से आपको तीन या चार प्लेयर अपने टीम में लेकर के चलना है। सेम कंडीशन आपको इसमें करना है, जो आपका तीस परसेंट से सत्तर वाला होता है ना उसमें टोटल आपका नौ प्लेयर आएगा। तो आपको नौ प्लेयर आपको नहीं लेना है, बल्कि इसका सिक्सटी परसेंट लेना है। अब नौ का सिक्सटी परसेंट क्या होगा, चार प्लेयर या फिर पांच प्लेयर होगा। तो आपको अपने टीम में चार या पांच प्लेयर लेना है, ना कि नौ प्लेयर आपको लेना है। सेम कंडीशन आपको इसमें अप्लाई करना है। जो तीस परसेंट से कम वाला प्लेयर होता है ना, उनमें आपको टोटल सात प्लेयर मिलेगा। तो आपको सात प्लेयर को नहीं लेना है, बल्कि इसका सिक्सटी परसेंट लेना है, यानी कि तीन प्लेयर या चार प्लेयर आपको अपने टीम में लेकर के चलना है। तो ये होता है सही लॉजिक मेगा लीग का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनाने के लिए। अब यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो आपको यही पता चलेगा कि यहाँ से आपका छः मिलेगा, इसका आपको सिक्सटी परसेंट लेना है, यानी तीन या चार प्लेयर आपको अपने टीम में लेना है, या तो तीन या तो चार, ठीक है। सेम फंडा इसमें आपको नौ मिलेगा तो इसका आपको सिक्सटी परसेंट लेना है, यानी कि या तो चार या तो पांच प्लेयर लेना है। और यहाँ पर आपको सेवन प्लेयर मिलेगा तो इसका आपको सिक्सटी परसेंट लेना है, यानी कि या तो तीन प्लेयर या तो चार प्लेयर आपको अपने टीम में ले करके चलना है। अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान से समझना कॉम्बिनेशन आपको कैसे करना है, ठीक है ना, जो मैं आपको डिटेल में समझाने वाला हूँ। मान लो यहाँ से आप तीन प्लेयर को लोगे, ठीक है, यहाँ से आपने तीन प्लेयर को ले लिया और यहाँ से आपने चार प्लेयर को ले लिया, तो कितना हो गया, तीन और चार, टोटल आपका सात हो गया। बचा कितना, चार प्लेयर। तो चार प्लेयर आपको यहां से लेना पड़ेगा, यानी इसी प्रकार से आपको कॉम्बिनेशन करना है। और मान लो कि आप यहां से चार प्लेयर लेते हो, ये चार प्लेयर आपने यहां से लिया, यानी सत्तर से ज्यादा वाला चार प्लेयर लिया और तीस से सत्तर वाला टोटल आपने चार प्लेयर लिया, तो कितना हो गया, चार और चार कितना हो गया, आठ प्लेयर हो गया। बचा कितना, तीन प्लेयर, तो तीन प्लेयर आपको यहां से लेना है। यानी इसी प्रकार से आपको अलग अलग कॉम्बिनेशन करके चलना है। समझ में आ चुका है। तो इस प्रकार से अगर आप इन सभी चीज को फॉलो करोगे ना, तो कम से कम आपका दो या तीन मेगा लीग का टीम बन जाएगा, वो भी एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन के अनुसार। तो बस आपको जो आपका बाईस प्लेयर होता है ना, इसको आपको तीन भाग में डिवाइड करना है। तीनों भाग में जितना भी प्लेयर आता है उसका आपको सिक्सटी परसेंट प्लेयर अपने टीम में लेना है। इसी प्रकार से आपका एक कॉम्बिनेशन बनेगा मेगा लीग का। लेकिन आपको भी पता होगा, अगर आपको मेगा लीग विनिंग करना है तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कैप्टन और वाइस कैप्टन। अगर कैप्टन वाइस कैप्टन फ्लॉप हो जाएगा तो मेगा लीग आप विनिंग नहीं कर पाओगे। तो आपको कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाना है वो ध्यान से समझना। जो आपका ये वाला सेक्शन है ना, थर्टी परसेंट से कम वाला, इसी को हम बोलते हैं ट्रम्प प्लेयर या फिर की प्लेयर या फिर गेम चेंजिंग प्लेयर। आपको इसी वाले सेक्शन में जो भी प्लेयर आएगा, मान लो सात प्लेयर आया, इसमें से आपने तीन प्लेयर को लिया, तो ये जो तीन प्लेयर आप लोगे ना, इसी में आपको किसी एक प्लेयर पर जिस पर आपको पूरा भरोसा है उसी को आपको या तो कैप्टन बना देना है या तो वाइस कैप्टन बना देना है। मैं आपको दोबारा से समझा देता हूं।
जब भी आप कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाओगे ना, तो या तो आप कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन, यानी इन दोनों में से किसी एक को, या तो कैप्टन या तो वाइस कैप्टन, दोनों में से किसी एक को आपको इस वाले सेक्शन में बनाना ही बनाना है। समझ में आ चुका है? जैसे कि मान लो इसमें टोटल आपका सात प्लेयर आया और आपने सात में से इसका सिक्सटी परसेंट लिया तीन प्लेयर, आपने तीन प्लेयर लिया और तीन में से जो आपने लिया है ना, इसी में आपको किसी एक प्लेयर को या तो कैप्टन बनाना है या तो वाइस कैप्टन बनाना है। किसी एक को जिस पर आपको पूरा भरोसा है, जो आपको लगे कि इस मैच में बेहतरीन परफॉर्म करेगा, उसको आपको या तो कैप्टन बनाना है या तो वाइस कैप्टन आपको बनाना ही बनाना है। या तो कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन दोनों में से कोई एक आपका इस वाले सेक्शन में बना हुआ होना चाहिए, तभी आप मेगा लीग विन कर पाओगे। मान लो आपने इस वाले सेक्शन से कैप्टन बनाया तो बचा क्या, आपका वाइस कैप्टन बच गया। तो वाइस कैप्टन आपको इन दोनों में से किसी एक सेक्शन वाले प्लेयर में आपको बना देना है। और मान लो आपने इस वाले सेक्शन से वाइस कैप्टन बनाया किसी प्लेयर को, तो बचा क्या, आपका कैप्टन बचा है। तो आपको कैप्टन क्या करना है, इन दोनों सेक्शन में किसी भी प्लेयर को आपको कैप्टन बना करके चलना है। यानी कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों में से कोई एक आपका इस वाले सेक्शन में बना हुआ होना चाहिए। बाकी बात जो भी बचेगा आपको इस वाले सेक्शन में या फिर इस वाले सेक्शन में आपको बना देना है। तो ये जो आपका चार्ट है ना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको जो समझ लेगा ना, उसका तो मेगा लीग विनिंग करना काफी ज्यादा आसान है और वो आसानी से Dream11 Me मेगा लीग विनिंग कर लेगा और मेगा लीग में रैंक वन में आ करके लाखों और करोड़ों में भी विनिंग कर लेगा। क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको सब कुछ बता दिया है कि Dream11 Me मेगा लीग टीम का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन कैसे बनाया जाता है या फिर Dream11 Me मेगा ग्रैंड लीग का एक परफेक्ट टीम कैसे बनाया जाता है और कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे बनाया जाता है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। अगर इसको समझ लोगे ना तो समझ लो आप मेगा लीग यानी कि आपको मेगा ग्रैंड लीग विनिंग करने से कोई नहीं रोक सकता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना मुझे मोटिवेट करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात कि ऐसा मत समझना कि ये वाला आपने लॉजिक आज ही लगाया और आज ही आप मेगा लीग विनिंग कर लोगे, ऐसा नहीं होता है। आपको समय देना पड़ेगा। कम से कम इस लॉजिक को फॉलो करो, 10 से 20 मैच में आपको रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। क्योंकि मैंने जैसा आपको बताया ना कि यही एक ऐसा लॉजिक है जिससे सभी लोग मेगा लीग विन करता है और आप भी विन कर सकते हो। लेकिन अगर आपको कोई बोलता है कि ऐसा कर लो वैसा कर लो और आप मेगा लीग विन कर लोगे तो उस पर ध्यान मत देना और टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।